दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मेलानी रॉबिन्स द्वारा लिखी book the five second rule की। लेखक Mel Robbins एक अमेरिकी on air C N N commentator, host, लेखक और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। पाँच सेकेंड रूल आपको ऐसा पावर देता है कि आप सच में अपनी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल सकते हैं। ये आपकी पुरानी आदतों और निगेटिव थॉट्स को नष्ट करके आपको अभी इसी पल में जीना सिखाता है। अपने पैशन को हासिल करने के लिए निकल पड़िए, अपने डर को जीत कर आगे बढ़िए और अपने सपनों के जीवन को खुलकर जी लीजिए। फाइव सेकेंड रूल आपको सिखाती है कि सिर्फ पाँच सेकेंड में अपने जीवन को समृद्ध कैसे बनाएं और संदेह से कैसे बचें। दोस्तों, ये वीडियो का तीसरा पार्ट है। इस वीडियो के बाकी पार्ट्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप बाकी पार्ट्स को ज़रूर देखें। आइए फाइव सेकेंड रूल बुक को और विस्तार से समझते हैं। फाइव सेकेंड रूल कैसे काम करता है? जब पाँच से लेकर एक तक उल्टी गिनती गिनते हैं और तुरंत एक्शन ले लेते हैं, तब आपका ध्यान काम की तरफ लग जाता है। इसीलिए दिमाग उन चिंता, डर या हिचकिचाहट के बारे में सोच नहीं पाता, जिससे आप फिर सेल्फ कंट्रोल महसूस करते हैं और आपका आत्मविश्वास बढ़ जाता है। फिर आप और ज़्यादा एक्शन लेना पसंद करते हैं। ऐसे स्टेप्स लेते रहने से आप में एक आदत बन जाती है। आदत ही है जो इंसान को बनाता और बिगाड़ता है। तो जब हम ऐसे स्टेप्स लेना शुरू कर देते हैं तो दिमाग में अच्छी आदत का एक लूप बन जाता है और रोज की चिंता और डर से लड़ने से हम नहीं हिचकिचाते। लेखक का कहना है कि पाँच सेकंड नियम के माध्यम से उसने सीखा कि जब लक्ष्यों, सपनों और अपने जीवन को बदलने की बात आती है तो आपका आंतरिक ज्ञान प्रतिभाशाली होता है। आपका मार्गदर्शन करने के लिए आपके अंदर लक्ष्य संबंधी आवेग, आग्रह और वृत्ति मौजूद है। आपको उन पर दाव लगाना सीखना होगा, क्योंकि जैसा कि इतिहास साबित करता है, आप कभी नहीं जान पाएंगे कि आपकी सबसे बड़ी प्रेरणा कब आएगी और वह खोज आपको कहाँ ले जाएगी, यदि आप उस पर कार्रवाई करने के लिए खुद पर पर्याप्त भरोसा नहीं करते हैं। कॉर्नेल और ड्यूक के साथ साझेदारी में एरिजोना विश्वविद्यालय के नए शोध ने आपके दिमाग और कार्य करने की आपकी प्रवृत्ति के बीच एक शक्तिशाली संबंध दिखाया है। जब आप एक लक्ष्य निर्धारित करते हैं तो आपका मस्तिष्क कार्यों की एक सूची खोलता है। मुझे यह करना है, मुझे वह करना है। जब भी आप उन चीज़ों के पास होते हैं जो आपको उन लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद कर सकती है, तो आपका मस्तिष्क उन लक्ष्य को पूरा करने के लिए आपकी प्रवृत्ति को भड़काता है। आपका ब्रेन आपको ट्रिगर करता है कि यह काम करो। लेखिका एक उदाहरण देती है। मान लीजिए कि आपके पास स्वस्थ होने का लक्ष्य है। यदि आप लिविंग रूम में चले जाते हैं तो कुछ नहीं होता, लेकिन यदि आप एक जिम के पास से गुजरते हैं या किसी को वर्कआउट करते हुए देखते हैं तो आपका प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स एक्टिव हो जाएगा, क्योंकि आप स्वस्थ होने से संबंधित किसी चीज़ के करीब हैं। जैसे ही आप जिम के पास से गुजरते हैं, यह एक संकेत देता है कि आपको भी वर्कआउट करना चाहिए। यही आपकी वृत्ति या नेचुरल इंस्टिंक्ट भी होती है, जो आपको लक्ष्य की याद दिलाती है। यह आपका आंतरिक ज्ञान है और इस पर ध्यान देना आवश्यक है, चाहे वह वृत्ति कितनी ही छोटी या मूर्खतापूर्ण क्यों ना हो। जब भी आपको यह नेचुरल इंस्टिंक्ट फील हो तो फौरन five four three two one बोलकर एक्ट करना चाहिए। उदाहरण के लिए, जब आप ऐसे ही मोबाइल के पास बैठे होते हो, टाइम पास कर रहे होते हैं, तब आपका इनर विजडम बोलता है, चलो अपने गोल से रिलेटेड काम करते हैं। तो जब भी ऐसा हो, फौरन काउंटडाउन करिए, तब चाहे छोटा ही सही, लेकिन गोल ओरिएंटेड एक्शन लीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तब आपका ब्रेन आपको एक के बाद एक प्रॉब्लम्स गिनाना स्टार्ट कर देगा। यह सब होगा एक इफेक्ट की वजह से, जिसे बोलते हैं स्पॉटलाइट इफेक्ट। चलिए एक उदाहरण से स्पॉटलाइट इफेक्ट को समझते हैं। कुछ लड़कों पर एक बैरी मैनिलो टी शर्ट नाम का एक्सपेरिमेंट किया गया था। इसमें उन्हें एक एम्बेरेसिंग सी टी शर्ट पहनाई गई, फिर उन्हें एक रूम में चलने को बोला गया जहां पर बहुत सारे लोग थे। अब उस रूम में चलाने के बाद लड़कों से पूछा गया, तुम्हें क्या लगता है कितने लोगों ने तुम्हारी एम्बेरेसिंग सी टी शर्ट को नोटिस किया होगा? तब इस पर ऑन एवरेज लड़कों ने कहा, एटलीस्ट 50% लोगों ने तो देखा ही होगा, जबकि एक्चुअल में 20% या उससे भी कम लोगों ने नोटिस किया। ऑथर कहती है कि उन 20% लोगों को भी शायद ही कोई फर्क पड़ा होगा इस बात से कि लड़कों ने एम्बेरेसिंग सी टी शर्ट पहनी है, क्योंकि हर इंसान अपने ही बारे में ज़्यादा सोचता है, ना कि दूसरों के बारे में। इसी तरह आपको पता ही होगा, नाइक का टैगलाइन है जस्ट डू इट, जो यूजुअली वो एथलीट को भी टारगेट करके बोलते हैं। लेकिन ऐसा क्यों? टैगलाइन तो डू इट भी हो सकता था, जस्ट डू इट लिखने की क्या ज़रूरत थी? ज़रूरत थी क्योंकि उन्हें भी पता है कितना भी बड़ा एथलीट क्यों ना हो, उन्हें भी एक्शन लेने से पहले हेजिटेशन होती है। यह हेजिटेशन जो दिमाग अननेसेसरी पैदा करता है वह खतरनाक हो सकती है। इसीलिए just do it, fast action महत्वपूर्ण है। ऑथर कहती हैं कि हमारे एक्शन न ले पाने के तीन बड़े ऑब्स्टिकल होते हैं। सबसे पहले हमारा खुद का ब्रेन, दूसरा सक्सेस या हम बोल सकते हैं कंफर्ट जोन, और तीसरा फियर या डर। यहाँ पर हम ब्रेन पर ज़्यादा फोकस करेंगे। एकदम सिंपल टर्म में देखें तो ऑथर कहती हैं कि हमारे ब्रेन में दो मोड्स होते हैं। पहला ऑटो पायलट मोड, जैसे ऐसे समझें तो बिना रास्ते को सोचे हम अपने घर तक पहुंच जाते हैं, फिर सोचते हैं अरे यार कब यहाँ पहुंच गए पता ही नहीं चला।
दूसरा, डायरेक्टेड थॉट्स। एक इंसान जब भी रेस्ट कर रहा होता है तो वह यूजुअली ऑटो पायलट पर होता है। जब भी उसको कोई एक्शन लेना होता है तब उसे अपने थॉट्स को डायरेक्ट करना पड़ता है, अपने प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स को एक्टिवेट करना पड़ता है कि ये ये करो, जो मैक्सिमम टाइम हमारे ब्रेन को पसंद नहीं आता। अगर आप अपने आप से भी पूछें तो आप पक्का आंसर दे देंगे कि आपको एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, क्या एक्शन लेने होंगे। अगर फिट होना है तो क्या करना है, अगर पैसे कमाने हैं तो क्या करना होगा। लेकिन हम हर बार वह सब नहीं करते क्योंकि हमारा ब्रेन नहीं चाहता कि हम काम करें। इसीलिए फिर वह हमें एक्सक्यूज देने लगता है, नहीं वर्कआउट मत करो क्योंकि तुम थके हुए हो, गोल्स पर काम मत करो क्योंकि कोई फायदा नहीं है, फेल हो जाओगे, तुमको नॉलेज ही नहीं है। ऐसे ही वह हमको बहुत सारे एक्सक्यूज देने लगता है। वह यह सब करता है विद इन फाइव सेकेंड। इसीलिए जब हम पाँच सेकेंड रूल अप्लाई करना शुरू करेंगे, काउंटडाउन करके फौरन एक्शन लेना शुरू करेंगे, तो यह सिंपल सी ट्रिक सारी प्रॉब्लम से लड़ेगी। अगर आपसे पूछा जाए कि आपका ब्रेन कितने उम्र तक बढ़ता है तो आप बोलेंगे कि 18 साल से 25 साल तक। कुछ सालों पहले तक लोगों को ऐसा ही लगता था हमारा ब्रेन 25 सालों तक ही बढ़ता है, लेकिन प्लास्टिसिटी रिसर्च बताती है कि हमारा ब्रेन जिंदगी भर बढ़ सकता है। इसीलिए हम नई चीज़ें सीख पाते हैं। हम चाहे किसी भी उम्र के क्यों ना हो, हम किसी भी हैबिट को अपना सकते हैं। शायद अभी आपके दिमाग में एक पैटर्न बना होगा जो आपको काम नहीं करने दे रहा होगा, लेकिन जब आप फाइव सेकेंड रूल अप्लाई करेंगे तो यह पैटर्न अपने आप बदलेगा। जैसे एक बच्चा जब अपने हाथ रेत पर दबाता है तो उसके हाथ के निशान छप जाते हैं, वैसे ही जब आप इस रूल को अप्लाई करते हैं तो आपके दिमाग में इसके प्रिंट बनते रहेंगे, जिसमें यह नंबर्स का काउंटडाउन सीधे लिंक हो जाएगा आपके एक्शन लेने से, जो फ्यूचर में आपको एक्शन लेने में और ज़्यादा हेल्प करेगा। अध्याय पाँच, एवरीडे करेज, रोज की साहस या आत्मविश्वास बढ़ाने में फाइव सेकेंड रूल का योगदान। हमारे मन में कई बार ये ख्याल आता है कि लोग कैसे बहादुरी का काम कर जाते हैं, बहुत हिम्मत या साहस होगी उनमें, पर सच तो यह है कि वो भी हमारी ही तरह आम इंसान है। फर्क लाता है तो अपने अंदर छुपी साहस को पहचान कर बाहर लाना। साहस कहीं बाहर से नहीं आती, यह हमारे अंदर ही है। जैसे मीटिंग में अपनी आइडिया को बताने में हिचकिचाना या किसी काम को शुरू करने से डरना कि कहीं फेल ना हो जाए, तो इस नियम का इस्तेमाल कीजिए और इस डर से बाहर निकल आइए। ऐसे ही एक्शन लेते लेते आपके अंदर आत्मविश्वास और साहस बढ़ता जाएगा। हम अक्सर साहस के किस्सों के बारे में सोचते हैं और कई बार साहस की कहानी सुनकर कहते हैं कि ऐसे हिम्मत के काम के लिए बुलंद हौसलों की ज़रूरत होती है, जिसने इतिहास में ना जाने कितने किस्सों को अमर कर दिया। लेकिन ये हिम्मत हम अपनी रोज की ज़िंदगी में भी देख सकते हैं। कई बार डर और बेचैनी के पल हमारे इस साहस को दबा कर रख देती है, पर यह हिम्मत और साहस हम में से हर एक के अंदर पहले से मौजूद है और हमेशा मौजूद रहती है। हमें इसकी ज़रूरत होती है किसी भी कठिन समय में कुछ करने के लिए। और ज़िंदगी में जब हमें इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है किसी मुसीबत का सामना करने के लिए और एक्शन लेने के लिए, तो ये हमें एक पुश और जोश देने का काम करता है। यह हमें जीवन में आगे बढ़ने में मदद करती है। ये करेज अलग अलग रूप में आता है। एग्जाम्पल के लिए रोजा पार्क्स ने भयंकर साहस का प्रदर्शन किया जब साल उन्नीस सौ पंचानवे में अलबामा में एक बस में जब उन्हें उनके सीट से उठने को बोला गया, पर उन्होंने अपने बस की सीट छोड़ने से मना कर दिया। बाद में जब रोजा को यह किस्सा याद आया तो उसने कहा कि उसने ऐसा करने की प्लानिंग नहीं की थी और ना ही रुककर इसके परिणाम के बारे में सोचा था। उसने बस उसी पल में ये डिसाइड किया था क्योंकि उसकी बर्दाश्त की सीमा पार हो चुकी थी। वो एक ब्लैक अमेरिकन के रूप में किए जाने वाले भेदभाव से बिल्कुल थक गई थी और इसलिए बिना डरे वो खुद के लिए खड़ी हुई। साहसी होने का मतलब हमेशा दुनिया को बदलना नहीं होता, ये खुद को भी बदलना होता है। अध्याय छः, what are you waiting for? आप किसका इंतजार कर रहे हैं? हम लोगों ने ज़िंदगी में इंतजार का खेल तो खेला ही है। बिजनेस स्टार्ट करने के लिए सही समय के लिए वेट किया या खुद को ज़्यादा कॉन्फिडेंट बनाने के लिए वेट किया। इस इंतज़ार का कारण जो भी हो, इसने आपको पीछे पकड़ कर रखा हुआ है, क्योंकि आपके इंतज़ार का हर पल सिर्फ आपके सपनों को हासिल करने में देर नहीं करता, बल्कि आप सही मायनों में अपने सपनों के खिलाफ काम कर रहे होते हैं। सच्चाई तो ये है कि जीवन में कोई सही वक्त नहीं होता, क्योंकि हम में से किसी को नहीं पता कि कल क्या होगा। हम में से कोई नहीं जानता कि हमारी ज़िंदगी कितने दिनों की है। हमारे पास बस अभी ये जो पल है वही मौजूद है, और आप इन पलों को कैसे जीते हैं ये आप पर डिपेंड करता है। हम अक्सर अपने सपनों को हासिल करने के लिए दूसरों से एक पुश का वेट करते रह जाते हैं। हम बस उसके मुंह से सुनना चाहते हैं कि हमारा आइडिया कमाल का है और हम में वो काबिलियत है कि हम अपनी मंजिल को पा सकते हैं। बाहर ये दूसरों से सुनने की चाहत की जगह खुद अपने अंदर जोश भरिए। आपको अपने खुद से किसी काम को करने की हिम्मत होनी चाहिए। कोई भी समय तब तक सही नहीं होता जब तक कि आप उसे सही ना बना दे। चाहे आप कितने भी डरे हुए क्यों ना हो या कितने भी नर्वस क्यों ना हो, हिम्मत करके उठो और खुद को आगे लाओ। राइट मोमेंट कुछ नहीं होता, लेकिन कोई भी मोमेंट राइट हो सकता है। उदाहरण के लिए ई एल जेम्स को ही ले लें। वो मशहूर novel fifty shades of grey की ऑथर हैं। उन्होंने बिना किसी प्रकाशक के लिखना शुरू किया, किसी एजेंट या बुक डील के बिना। जेम्स, जो एक वर्किंग मदर हैं, ने ट्विलाइट से इंस्पायर होकर लिखना शुरू कर दिया। समय के साथ उनमें बुक लिखने का कॉन्फिडेंस आ गया, जो बाद में उन्होंने खुद पब्लिश भी की थी। सिर्फ चार दिनों में उस बुक की एक मिलियन कॉपी बिक गई थी। जब हम कोई एक्शन लेने के बारे में सोचते हैं तो पहले उसके परिणाम के बारे में सोचते हैं, उससे कुछ मिलने की गारंटी चाहते हैं, लेकिन ज़्यादातर समय इसकी कोई गारंटी नहीं होती। ऐसा सोचना शुरू करो कि रिजल्ट मायने नहीं रखता, ज़्यादा मायने ये रखता है कि दुनिया में बाहर निकलकर कोशिश करके आप अपने अंदर की पावर को जगाए रखते हैं। अमेरिकन एक्टर मार्क रफलो ने 600 बार ऑडिशन दिया, जिसके बाद जाकर उन्हें अपना पहला रोल मिला। रोवियो पॉपुलर एंग्री बर्ड्स के क्रिएटर हैं। उन्होंने सक्सेस का स्वाद चखने से पहले कम से कम 50 गेम्स लॉन्च किए थे। पिकासो ने अपने जीवन में पचास हज़ार पेंटिंग्स बनाई थी, लेकिन सिर्फ़ सौ को ही मास्टरपीस होने का खिताब मिला। बाहर की दुनिया में आने से आपको कई मौकों को आजमाने का चांस मिलता है, जो शायद आपको आमतौर पर नहीं मिल सकता। फाइव सेकेंड रूल की मदद से आप ये वेटिंग गेम खत्म कर सकते हैं और अपने सपनों को हासिल करने के लिए हिम्मत जुटा सकते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं the five second rule book की समरी। यह समरी आपको कैसी लगी, कृपया हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको यह समरी अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Books Play को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।